Assalamualaikum to all the viewers of Learn English with Saadi आज की वीडियो में हम MA English का जो सिलेबस है जो करिकुलम है वो इंचाले डिसक्स करेंगे तीन उनिवर्सटी का जो सबसे पहले उनिवर्सटी आफ पंजाब लहोर, उनिवर्सटी आफ सर्गोधा और उनिवर्सटी आफ गुजरात का लेकिन उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को लाजमी पूरा देखिएगा ताके बीच में से कोई भी पॉइंट स्कीप ना हो और दूसरा मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक भी करें सबसे पहले हम M.I. English Annual System के जो कोर्सिस हैं जो के यह तीनों उनिवर्स्टी ओफर कर रहे हैं पार्ट वन और पार्ट तू में उसको एक नदर देख लेते हैं फिर उसके बाद उनकी जो फर्दर जो डिविजन है जो कोर्स कॉंटेंट्स हैं वो उस पे देखेंगे इंचाला तो पहले पार्ट वन, पार्ट वन में Classical Poetry, Drama, Novel जो जिसको Fiction भी कहते हैं फिर प्रोज और American Literature यह पार्ट वन के पांच कोर्सिस हैं जो के यह तीनों उनिवर्स्टी ओफर कर रहे हैं जबके पार्ट व की बात करें तो अब यह पोईट्री का जो Modern Poetry कह लेंगे उसको फिर Modern Drama, Novel, Literary Criticism अब यह चार हमारे Compulsory Courses हैं पार्ट व के तीनों उनिवर्स्टी जो ओफर कर रहे हैं लेकिन जो लास्ट हमारा Optional सब्जेक्ट है उसमें हमें चार सब्जेक्ट की ओप्शन दी गई है सबसे मेरे Linguistics फिर Essay फिर Short Stories फिर Literature in English Around the Globe अब इन चारों में से हम कुई भी एक सब्जेक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं तो ये थे major courses तो ये उनिवर्सेटी ओफर कर रहे हैं पार्ट वान में भी फाइव हैं और पार्ट वन में हर एक पर तु कि आज की वीडियो में हम सिर्फ पार्ट वन के जो कोर्स states Tips कों ए कन्यंक्री और कोंकों से या प्रोसट की जा, American Literature की सब्सक्राइब बार पार्ट वन की कोर्स कांटेंट को डिसक्स करेंगे So, Viewer जो हमारा M.A. English पार्ट वन का फर्स्ट कोर्स था Classical Poetry उसमें सबसे पहले The Prologue to the Canterbury Tales यह हमारी तीनों उनिवरस्टी स्ट गूजराद उनिवादि कीतौ इसार्गोदा और विए पंजिभी उनिवरस्टी इसको ओफिर कर रही है यह तीनों उनिवरस्टी के क्लासिकल पुलिटी के कंटेंट केमि में यह कौमन है फिर है एक। से इसको Alexander Pope ने लिखा, यह भी तीनों उनिवस्तीज में common है, फिर है Paradise Lost इसकी book one, जो के John Milton ने लिखा Paradise Lost, अब यह भी तीनों उनिवस्तीज का common content है classical poetry का, जोंई तो तो सर्गोडा के ज्वर्सिति भावर की जा रही आप पाढ़ सकते हैं The Good Morrow, Go and Catch a Falling Star The Sun Rising Song is Sweetest Love, I Do Not Go A Validiction of Weeping A Validiction of Forbidding Mourning The Expiration Holy Sonnets है अब उसके बाद Hymn to God The Father Holy Sonnets दूसरी है A Hymn to Christ फिर है A Hymn to God My God तो ये John Donne की Poems हैं जो के University of Sargoda के Course में शामिल हैं फिर आता है University of Gujarat का योजी का उसमें अब Love Poems है Go and Catch a Falling Star जी सेम है The Sun Rising सेम है The Good Morrow सेम है A Valediction of Forbidding Mourning The Expiration The Message Sweetest Love, I Do Not Go A Valediction of Weeping Lovers' Infiniteness Twickenham Garden ये Poems है Love Poems हैं to John Donne की जो University of Gujarat के Course में शामिल हैं फिर इसकी सॉनेट्स आती हैं तो जो भी आप बुक लेंगे John Donne की उसमें Love and Divine Poems सारी शामिल होंगी उसमें बहुत सारी Poems होंगी अब अगर तो आपने उनिविश्टियों कुछ राज जा सर गोता से करना है तो आप उस उन उस बुक में से इन Poems को मार्क कर लेंगे लेकिन जब पंजाब जुनिविश्टियों से अगर आपने करना हो तो फिर आपको सारी पढ़नी पढ़ेंगे इसी तरह अगर हम आगे चलें तो Classical Poetry ही के जो further जो different course contents है इसके Paradise Lost अब इसकी Book 9 जुनिविश्ट अफ सर गोता और पंजाब जुनिविश्टियों से बुक वन तो है तीनों में लेकिन उसके इलावा यह भी शामल है जुनिविश्ट अफ सर गोता और पंजाब जुनिविश्टियों से कोर्स में गुजरात में नहीं है पिर है Paradise Regained Book 1 अब जुनिविश्ट गुजरात के स्लेबस में शामिल है बाकी दोनों के स्लेबस में शामिल नहीं है फिर है Fairy Queen Edmund Spencer ने लिखी यह इसकी Book 1 UOG और UOS सर गुदा जुनिविश्टियों गुजरात जुनिविश्टियों के कोर्स में शामिल है फिर है Thomas Wyatt की कुछ सेलेक्टिड पोइम् इस तरह सरे जो है Earl of Saray उसके स्लेबस में भी उसकी जो पोइम्स हैं वह पंजाब जुनिविश्टियों के स्लेबस में शामिल हैं मैंने आपके सामने मैंशन भी कि आप इसको इसको देख सकते हैं फिर सॉनट्स है William Shakespeare की स्लेबस में शामिल है यह चांद तीन की ना Thomas Wyatt सरे William Shakespeare कि चार चार या पांच-पांच पोइम्स हैं वह किसी बुक से आप देख सकते हैं इसके लावा अगर आप इनका जुनिवरस्टी का जो स्लेबस डाउनलोड करना चाहते हैं तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में इंशाला इंसर्ट कर दूंगा आप वहां से क्लिक करके तो यह स्लेबस डाउनलोड भी कर सकते हैं अपने फोन में अब आगे मूब आउन करते हैं ड्रामा की तरफ जो क्लासिकल ड्रामा पार्ट वान का है उसमें सबसे पहले है एडिपस रैक्स जोके सोफोकलेज ने लिखा यह ग्रीक ट्रिलोजी का है हिसा यह पंजाब जुनि फ़ेस एक्रिश्टोफर मारलो का प्ले है वो सिस्ट पंजाब जुनिवर्सटी और गुजराथ उनर्स्टी में धते इस मी चाहला के आप्लेमार्ट उर्वाजराश यह उनिवर्सट्टि मराणवार का रहेएं न..! कि शर्गोदा जुनिवर्स्टी ने मार्लो का जो प्ले है दजीयू आफ माल्टा उसको अपने कोर्स में शामिल किया हुआ है अब नेक्श है शेक्सपेर का जो हैमलेट बड़ा फेमस एक प्ले है वह गुजराद जुनिवर्स्टी के स्लेबस में शामिल है और त्वेल्थ न स्लेबस में शामिल है जी तो विवर्स अगर नौवल पार्ट वन की बात करें तो गुजराद जुनिवर्स्टी जो शिक्स नौवल्स अपने कोर्स में ओफर कर रही है वो है जोजफ एंड्रियूज का है जोजफ एंड्रियूज है हैंडरी फिल्निंग का ग्रेट एक्पे नौवल्स हैं जो के गुजराद जुनिवर्स्टी के कोर्स में शामिल है पंजाब जुनिवर्स्टी की बात करें तो उसमें बाचेस्टर टावर्स टॉलोप ने लिखा प्राइडन प्रेजिडिस जेन ऑस्टन ने लिखा एडम बीड जॉर्च इलिएट का नौवल है अट सब्सक्राइड ने लिखा वह सबसे पहले जॉनिवर्स्टी का जो राइटिंग है वो है यह तीनों जुनिवर्स्टी गुजरात सर्गोदा और पंजाब यह ओफर कर रहे हैं इनके कोर्स में शामिल है फिर फ्रैंसिस बेकन के ऐसे हैं यह गुजरात सर्गोदा और पंजाब जुनिवर्स्टी के कोर्स में शामिल है अब इंट्र इंट्रॉडक्शन टू कल्चर एंड इंपिरियलिजम यह एडवर्ड साइड ने जो लिखा उसक कि यह भी तीनों युनिवर्स्टी में कॉमनली इंकलूडिड है सिलिबस में अब डिफरेंस जो आ जहां पर आ रहा है वह है यह जो ऐसे है यह बर्टन रसल ने लिखा और यह उनिवर्टन गुजरात के कोर्स में शामिल है तरीड्रेस ऑव पोईट्री शेमस शेमस हीने की युनिवस्ट्राइस गुजरात और पंजाब में शामिल है अन पॉपलर एसे बटन रसल के पंजाब व स्दक कर्स में शामिल है और स्सेलैक्शन वर्म एमिनेट विक्टोरिय जो के त्माम तीनों जुनिवस्टी में कॉमनली इंकलूडीड है। उसके कॉंटेंट्स की बात करते हैं। सबसे पहले प्लेज के बात करें। तो प्लेज है दा डेस्ट ऑव असेल्समैन आर्थर मिलर का वो जुनिवस्टा गुजरात के कोर्स में शामल है। लांग डेस जर्नी इंटो नाइट ये युजीन ओ नील का है ये भी गुजरात जुनिवस्टी के स्लिबस में शामल है। अब नेक्स्ट है मोर्निंग बिकॉम्स इलेक्ट्रा बड़ी फेमस ट्रिलोजी है युजीन ओ नील की ये ट्रैजिक है। ये भी सर्गुदा युनिवस्टि और पंजाब युनिवस्टी दोनों में कॉमनली इंक्लूड एंसलिबस में। और अर्थर मिलर का ये युजीन ओ सर्गुदा और पंजाब के कॉर्स में शामल है। तो यह आप सामने देख भी सकते हैं, मैंने मैंने किया हुआ है कि कौन सा प्ले किस उनिवर्स्टी के कोर्स में शामल है, आप जहां से उसको देख सकते हैं, चेक भी कर सकते हैं नेक्स्ट अगर हम अमेरिकनल लिट्रेचर में नौवल्स की बात करें यह सरगोदा और गुजरात उनिवर्स्टी के कोर्स में शामल है, फिर है जैज, यह टोनी मौरिसन का, सरगोदा और पंजाब उनिवर्स्टी के कोर्स में, यह कॉमनली इंक्लूड़ीड है, फिर है फोर हूम दी बेल टॉल्स, अरनेस्ट हिमिंगवे का जो नौवल है, यह है पंजाब उनिवर्स्टी के कोर्स में इंक्लूड़ीड, तो यह आप देख सकते हैं, इस ही के अकॉर्डिंग अपने, जो भी आप बुक्स लेंगे, वो जहांसे उनको नोट डाउन कर लें, और परचेज करें, बजार बजा के, अब पोईटरी की बात करें, तो काफी सारे पोईट्स हैं, इन में बहुत कम जहें, वो कमन चीज़ी हैं, तमाम जुनिवर्स्टी की तीनों की, सबसे पहले पोईट है, सिल्विया प्लैथ, अब उसकी जो पोईब्स हैं, इंक्लूडी ना सिलेबस में, वो मौर्निंग सॉंग, एरियल, दबी मीटिंग, लेडी लेज देरिस, अर्वल अव भीवाक्स, पॉपीज इन ऑक्टबर, यूर, ये पोईब्स इसकी शामल हैं, उनिविश्ट अगुजरात और पंजाब के कोर्स में, आब हैं, रॉबर्ट फ्रॉस्ट, इसकी जो पोईब्स हैं, मेंडिंग वाल, स्टॉपिंग बाई वोड्स ओन के कोर्स में शामल हैं, वो आप देखें, ये तीन पोईब्स उन दो के साथ शामल करके आपने गुजरात के स्लेबस में मार करनी हैं, अब जो उसकी बाकी पोईब्स हैं, आफ्टर एपल पिकिंग, दा रोड नॉट टेकन, ट्री एट मै विंडो, अक्वेंटिट विज ना की शामल हैं, यानि कि जो पहले दो मैंशंड की हैं पोईब्स, मैंडिंग वॉल और स्टॉपिंग बैवोड ऑन शनुए इवनिंग, ये दो दो दोनों उनिवस्टिक स्लेबस में शामल हैं, लेकिन जो ये बाकी पोईब्स हैं, वो भी उसके साथ इंक्लूड इन आपनी आ मदर तो सन, आज आए गृव ओलर, ये तीन पोईम्स हैं, लेक्स्टन हीँस की जो की सिफ उनुष्टाउ गुजरात के कोर्स में शामल हैं, व.H. ओर्डन की पोईम्स हैं, अज आ वाकड आउट वन एवन इवनिंग, दा अननोन सिटिजन, दिफॉल आप रूम, दाशील तो यह चार पोइम्स गुज्राद जुनिवर्स्टी के कोर्स में शामल है डब्लू एच ओर्डन की अब नेक्स है रिचर्ड विलबर इसकी पोइम्स हैं यह तीन पोइम्स रिचर्ड विलबर की सर्गोदा और पंजाब जुनिवर्स्टी के कोर्स में शामल है नेक्स है जॉन एश्बरी इसकी दो पोइम्स हैं दा पेंटर और मेलोडिक ट्रेंज यह दोनों पोइम्स इस पोइट की हैं और यह दोनों शामल हैं जुनिवर्स्टी सर्गोदा और पंजाब के कोर्स में फिर है एड्रियन रिच इसकी पोइम्स हैं डाइविंग डाइविंग इंटु दर एक गैब्रेल फाइनल नोटेशन आंट जैनिफर्स टाइगर्स यह चारो पोइम्स इसकी पंजाब जुनिवर्स्टी के कोर्स में शामल हैं कॉंटेंट आप इस के अध्यों कि वीजा काप उसकी बुक्स में मार्क कर लें जिस भी अधिसे आप मास्टर्स करना चाहते हैं एन व्याद्स इस इस भी पोइड की बुक करेंगे तो उसमें काफी सारी प्रूंगी उन में से अपने अपनी डैलिवंट उनिवस्टी के जो कोर्स के जो कॉंटेंट्स है वो टिक कर लेने मार्क कर लेने और फिर उसके कोर्णी अपनी त्यारी करनी है सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें इंचाला नेक्स्ट दुबारा हाजिर होंगा इस ही में इंगलिश के पार टू के लिपस के साथ तिल देन अल्हाफिज